nagpur को pm modi की सौगात, वंदे भारत और मेट्रो को दिखाई हरी झंडी, समृद्धि मार्ग और एम्स का किया उद्घाटन। गाजियाबाद को pm modi ने दी सौगात, उत्तर भारत के सबसे बड़े नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ यूनानी का वर्चुअली उद्घाटन, एन सी आर के लोगों को मिलेगा लाभ। हिमाचल को मिला नया मुख्यमंत्री, सुखविंदर सिंह सुक्खू बने सी एम, शिमला में हुआ शपथ ग्रहण समारोह। मुकेश अग्निहोत्री ने ली डिप्टी सी एम की शपथ, लगातार पांचवी बार चुने गए विधायक, पत्रकार से बने थे राजनेता। हिमाचल में सरकार बनने पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने जमकर खुशी मनाई, शिमला में ढोल नगाड़ों में डांस करते नजर आए सुखविंदर सिंह सुक्खू के समर्थक। दिल्ली बी जे पी अध्यक्ष पद से आदेश गुप्ता का इस्तीफा, एम सी डी चुनाव में मिली हार पर गिरी गाज, वीरेंद्र सचदेवा बने कार्यकारी अध्यक्ष। गुजरात के नए मंत्रिमंडल पर दिल्ली में छह घंटे तक हुआ मंथन, pm modi और अमित शाह के साथ भूपेंद्र पटेल ने की चर्चा, नए चेहरों को मिल सकता है मौका। गुजरात में आम आदमी पार्टी को लग सकता है झटका, सूत्रों के मुताबिक बी जे पी के संपर्क में आपके चार विधायक, भूपत भायाणी का बी जे पी में शामिल होने से इनकार। ए I am I am के यू पी अध्यक्ष शौकत अली के बिगड़े बोल, कांवड़ यात्रा पर उठाए सवाल, सड़क पर नमाज पढ़ने को बताया सही। कानपुर पुलिस ने संदिग्ध बांग्लादेशी नागरिक रिजवान को किया गिरफ्तार, एस पी विधायक इरफान सोलंकी ने किया था भारतीय नागरिक प्रमाणित, पाकिस्तान भी गया था रिजवान। कानपुर में पकड़े गए बांग्लादेशी नागरिक पर जासूसी का शक, पुलिस ने रिजवान की पत्नी और बच्चों को हिरासत में लिया, आधार कार्ड, कई पासपोर्ट और चौदह लाख कैश जब्त। वाराणसी के।